हेलो असलावलेकुम वेलकम बेक टो मैं चैनल कैसे हैं आप लोग आई होप लोग अच्छे होंगे तो अभी हो रहा है शाम का पांच बजरा है और जैसा कि आप लोग देखें कि मेरा भी स्क्रब हुआ है तो अभी फेस वाश करके आए हैं इसलिए मेरी आखे थोड़ी सी ला लग जाएगा तो यह होता है मेरे साथ मैंने पहले भी बताया कि मैं जब फेस वाश करते हूं तो मिरी आखें लाल हो जाती है और जब मुझे कहीं जाना होता है तो मैं पहले ही अपना फेस वाश कर लेती हूं तुरंद फेस वाश करके मैं कभी नहीं जा सकती क्योंकि आख और पुरे घर का हालत खराब है क्योंकि जिशु तीन बजे आया ना जब एक्जाम देखे तो फिर हम लोग यहीं पर थे पिर यहीं पर आप देखे इस क्रब हो रहा था तो हम लोग यहीं पर अपना हंगामा मचाए वेते तो पुरा घर फैला हुआ है तो अभी घर ठीक करना है और मुझे सोचना है कि मैं क्या पहनों पहने कि साड़ी पहने और हजबन बोल रहे हैं कि साड़ी पहन लो इनके ऑफिस प्लाइन सब आने वाले तो एक वारताहना कि हजबन को कि मेरी वाइफ यह पहने वो पहने तो आसे बिए इनको साड़ी बहुत पसंद है तो तो इसलिए अभी देखेंगे कि क्या पहनेंगी यानि कि कौन सी साड़ी पहने और ऐसा कोई फिक्स भी नहीं है लास्ट टाइम तक मेरा चेंज भी हो सकता है इसलिए अभी मैं कुछ नहीं बता सकती और मैं क्यों ऐसा बोल यह बता दो क्योंकि मुझे साड़ी पहनने में बह तो अभी कुछ पता नहीं है और अभी देखते हैं कि क्या पहनेंगे और जिया के लिए तो सोच रहती कि जो अभी मुझे लेकर आय थे ना रेड़ वाला तो मैं उसे बोली कि वही पहन लो तो मैं तो बोल रही हूं लेकिन वह क्या पहनेगी अभी मुझे कुछ पता नहीं तो सबसे पहले चलते हैं घर को ठीक करते हैं देखने लायक करें क्योंकि husband आने वाले हैं तो उनकी आने से पहले घर को साफ कर दें थोड़ा साफ हो जाएगा तो अच्छा ही है और एक बार जाड़ू भी लगा देंगे तो घर साफ करके फिर मिलते हैं और बिर्यानी बहुत अच्छी बनी थी और आप लोग भी जरूर ट्राइ करिएगा बहुत अच्छी बनी थी और थोड़ा सा बच्छा है जादा नहीं बच्छा क्योंकि मुझे पता था कि शाम को जाना है तो इसलिए मैंने हलका ही हलका कह दि सब्सक्राइब तो कल खाल नहीं कि अच्छी तो तो यह को छोट एक हम उस्सक्राहद शाल की एध रριसे को fiquei Past आये हैं संथा भाटका फ्रिषस संव Dubai अध़कां के आधा उने स 사용 हैंएं और ट्क्छा क्या दियंकि क्या पहुत हैं क्या जह आज पहूरें रहें हैंा हैं तो हम पाइब कॉम सा पाइने साडी पर लो साडी नहीं यहां बता है इनकी फेवरेट साडी यह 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 सीधा पाइनल और बता है इनका क्या फेवरेट है यह ब्लाउज यह फूल आस्टीं का राइट और कोई नहीं पसंद इसका नब हाफ है ब्लाउज जो हाफ नेकर नहीं को नहीं पसंद हमेंसा कहेंगे फूल पैनो और इसी का गोल्डेन भी बनवाएं फूल अचे तो आज हम यह साडी पहने हैं और जिया क्या पहने घी फ्राट पहने जो जिल नैंक वही वहलो पैन नहीं प्रइड वाला। फंट कि थिष्ट पहने बच्छा नोक्रव टैट था पहने कि उसाड़ी में क्या पहनेंगे कानवालर जिया बताएगी जिया अगर हमको जानकी हो इस तर बताएगी कि हम कौन सा पहने हो जिया जिया कौन सा पहने कि उसाज़ा नहीं पारिया है कि थार फ्रॉन लता है रहें अज्ड़ा सब्सक्राइब करेशने के ब्लैक के साथ यह पहनें पहनें से मतलब रिप्रण यह यह विव मैध्य पहनें पहनें जाने मेरे पास ना ब्लेक यह एक यह एरिंग से यह भी तो है यह यह जो अभी उस दिन पहने थे ना यह आभ यह उस दिन साधी में पहने थे आज फिर पहन के जाएंगे तो सब कहें गेंगे ना किसके पास एक ही है यह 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 वी तो यह वाला पहनेंगे क्योंकि साडी ना थोड़ी सी है यह तो लाइट विट में गए पहने हैं कि मेरे पास जूती भी दो है ब्लैक कलर की दो जूती है तो दो पसंद कर लो दोनों के किक पाहन के पहन है तो अभी जो जूतीं पहन के गए ठींग वहाल ी नहीं पहन हें और दूसरी यूती तो मेरा तो सलेक हुगीज्च का बाकी बहुत बहुत वहांगे कहीं जा ओ क्या पहनो क्या पहन आं फिर आज पहनना है तो हम लोगों को ठीक पैंट सट डाले चल दिना उता है तो देखी आज आज ये बैठे हैं तो एक कमेंट जो बार बार आ रहा है आप गाना एक ठो तो सुना दीजिए गाना हां तो आपके लिए गाना ये गा रहे हैं बस ये क्या आप कान बंद मत करिएगा और हो सता है दु हां चलिए क्या खूब लगती हो बड़ी सुन्दर दिखती हो तुम जान से प्यारी हो तुम जान हमारी हो वाँ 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 थांक ये अभी वह बोलेंगे की हाँ आप सही गाना काय की नहीं चाही हीहँए। मुझे थोड़ा सा काम करना्म है। आज खाना नहीं है तो नहीं है। तो इसलिए अभी थोड़ा सा बरतन पड़ा है तो बरतन ढोना है और चाहे हम लोग पी चुके हैं अब तयार होना है अब तयार होना ज़िता लगना है नहीं पांच मिनट में तयार होंगे 2 घंटा 5 जिए 5 मिनट सिप कहने की बात है दो गंटा पांच घंटा सही बात है अगर हमको साड़ी पैनना होगा ना तब दो गंटा है तो चलिए चलते हैं काम की तरफ चल्दी-जल्दी काम कर लें उसके एदम को तयार भी होना है तो फिर मिलते हैं थोड़ी देर में फिर हम आप लोगों को दिखाएंगे कि यह देखे हैं और अभी मुझे ना ये साड़ी को आइरन भी करना पड़ेगा क्योंकि बहुत दिनों बाद निकल रहा है तो आइरन करना पड़ेगा तो आइरन कौन करेगा हम कर देंगा नहीं हम खुद कर लेंगे आप इतना मत ठकिए को कि 8 गंटा काम करके आये हैं इसलिए ना तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में तो मैं यहाँ पे तयार हो रही हूँ और यह वाला जो लाइट वाला जो मैंने दिखाया था ना यह रिंग्स वो पहन रही हूँ और मैं हस इसलिए रही थी क्योंकि हस्बेन वहाँ पे बैठे हुए हैं और वो बार-बार मुझसे पूछ रहते कि और कितना टाइम लगेगा तयार होने में और सही पूछे ने तो दो घंटा लगी गया था मुझे तयार होने में क्योंकि साड़ी पहनने में थोड़ा सा टाइम लग गया और इसका जो बॉर्डर है तो यह थोड़ा सा मोटा है तो वो आचल बैठी नहीं रहा था और जब बहुत दिनों बाद आप साड़ी पहनिये ना तो सही में नहीं सैट होता है और अगर घर में ऐसी ही पहनना हो तो फटा फट इनसन साड़ी पहन लेता है लेकिन जब कहीं जाना होता है ना तो यह साड़ी भी नकड़ा मारती है तो सैटी नहीं होता है तो वही हस्बेंट हस रहते की और कितना टाइम लगेगा कितने तो देर से तुम तैयार हो रही हो लेकिन आज पता नहीं क्या हुआ था, साड़ी सेटी नहीं हो रही थी, और जी यहाँ पर रेड़ वाला पहनी है, लेकिन इसे अच्छा नहीं लग रहा है, तो यह बोल ले थी, कि मैं गाउन पहन लो, तो अभी यह पहनी है, उसके बाद फ तो पर चोटी सी बिंदि लगा नी ओर अब मैं लगा और अधूर लाइट भी यो कогодि एुफकती है तो मैं ये सोचती कि dziए को कया है इसलिए मैं ड़रती हूं तो तो मैं तयार हो गई हूं अपने पले के साथ बह Dir को मजिपने बहा हुआ लगता है और मुझे वह बार बर समभ पहलना कुंड दो को मैं तयार हो गई हूं और मैं पहनी हूं ऩरी है तो यह साडी रुके हैं मैं सी से में से दिखाती हम यह ऐसे दिखेगी ऐसे भी ने दिखेगी मैं दिखाती हम तो यह है मेरी साड़ी और मेरा मेक अप हो गया है और मैंने आज सिप यहां पे ऊपर पे आई लाइनर लगाया और नीचे में काजल नहीं लेगा है क्योंकि काजल ना फैल जाता है और मेरे हस्बंड भी जा रहे हैं ऐसी हापन्ट में तो आज यह नाराज है तो आज यह हापन्ट में ही जाएंगे और मैंने छोटी सी बिंदी लगा लिया है क्योंकि साड़ी में बिंदी अच्छी लगती है इसलिए हल्की सी तो मिलते हैं थोड़े देर में तो बस हम लोग निकल रहे हैं हस्बंड भी तयार हो गया है सब लोग गये थे तो बस हम लोग पहुंचने वाले हैं और यहां पे भी जाने के लिए ना पांच मिनट लगता है तो उस जिन हम लोग क्लव गये थे और आज जा रहे हैं एडिटोरियम तो बस हम लोग सब लोग तयार हो गये हैं और मैं और जिया पीछे बैठे हैं हमेशा की तरह और जीशु बैटा है आगे तो गाड़ी में क्या था ना कि गाना बज़रा था इसलिए मैं आप लोगों से गाड़ी में बात नहीं करी तो फिर मिलते हैं वहां पे पहुँचके तो यहां पे हम लोग आ गए हैं और हम लोग बैठे हैं और जो गिफ्ट देना था वो मैं और म भी पूरी चेर खाली है और स्टेज मुझे अच्छा लगा और टीजे भी था और हम लोग जाता दिर तक रूके नहीं थे बस गए खाए पिए और चले आये थे मुझे पान फिर मिल गया हम लोग दोनों लोग पान खाए हैं नहीं है मेरे में और जीसु अपने फ्रेंड के साथ वहीं रुक गया और हम लोग घर जा रहे हैं तो हम लोग आ गए हैं शादी से शादी नहीं रिसेप्शन से और मेरा मेकप अभी तब है ठीका हुआ है और खाना बहुत अच्छा था और महले की भावी मिल गई थी ना तब तो और भी मजा आया उनके साथ को खाए और और पान लिखाए पान का कलर ना बहुत अच्छा अच्छा आया है और साडी ऐसे अभी खोल के पला लिए हैं लेकिन वैसे तो फिर सर पे पला करके लिए थे और जिया पहनी थी यह गाउन तो चलिए आज का ब्लॉग यही पर एंड करते हैं आई हो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर दीजिएगा और फिर मिलते हैं कल नए ब्लॉग के साथ तब तब के लिए बाबाई अपिस पिर मिलते हैं करते हैं